अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कुवैत से लेटेस्ट अपडेट क्या है। सबसे पहले दोस्तों अपडेट यहाँ पे आपको बता दें कि कुवैत हेल्थ मंत्रालय की ओर से जो यहाँ का नागरिक है यानी कि सिटीजन है, उनको बाहर विदेश सफ़र करने के लिए परमिशन दे दिया गया है। जैसे कि दोस्तों आपको बता दें, कुवैत के अंदर अभी जो कोरोना वायरस का केस है उसमें काफ़ी डिक्रीज हुआ है, जिनको देखते हुए दोस्तों कुवैत सरकार ने काफ़ी ऐसे विभाग हैं जिनको खोलने का भी निर्णय लिया है। साथ ही में दोस्तों यहाँ पे जो कुवैती सिटीजन है उनको लेकर के बताया गया है कि जितने भी कुवैती सिटीजन हैं जो लोग बाहर जाना चाहते हैं, जैसे कि दोस्तों हम लोग इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान से कुवैत आते हैं, ऐसे ही बहुत सारे कुवैती सिटीजन हैं जो कि अमेरिका, इंग्लैंड ऐसे देशों में रहते हैं। उनको जो कोरोना वायरस काफ़ी ज़्यादा फैला हुआ था उनको लेकर के बैंड कर दिया गया था। लेकिन दोस्तों अभी उन सभी सिटीजन को अलाउ कर दिया है कि वो जा सकते हैं, सफ़र कर सकते हैं। लेकिन उनके साथ के साथ ही यहाँ पे बताया कि जिन्होंने वैक्सीन लगा लिया है वही लोग सफ़र कर सकते हैं, जिनको वैक्सीन नहीं लगा है उनको सफ़र करना बैंड किया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ी बात आती है एक्सपर्ट्स को लेकर के कि इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश से लोगों की कब एंट्री होगी। तो दोस्तों जैसे कि फाइनली बता दिया गया है कि ये सभी वैक्सीन के साथ एंट्री होगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे अभी तक फाइनल डिसीजन नहीं लिया गया है कुवैत मिनिस्ट्री की तरफ से कि इन लोगों को आने के लिए कब तक परमिशन दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ साफ है कि बताया गया है कि वैक्सीन के साथ उन सभी का क्वारंटाइन भी नहीं होगा, बस उन्हें तीन दिन के लिए होम क्वारंटाइन के तौर पे रहना पड़ेगा ताकि जब तक उनका जो पीसीआर टेस्ट है वो नेगेटिव नहीं आ जाए। तो दोस्तों जैसे ही कोई भी अपडेट आता है फ्लाइट को लेकर के, एंट्री को लेकर के, तो दोस्तों आपको इस चैनल पे मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों कुवैत से अगली अपडेट यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि कुवैत मिनिस्ट्री की तरफ से जो यहाँ पे फिशिंग होता है दोस्तों, फिशिंग का कारोबार काफ़ी उच्च स्तर पे होता है, उनको लेकर के भी जो कुवैत एग्रीकल्चर का मिनिस्ट्री है उन्होंने परमिशन दे दिया है कि जो फिशिंग का कारोबार है उन्हें भी दोबारा से शुरू किया जाए ताकि कुवैत का जो हालात है वो बेहतर हो सके। उसके बाद दोस्तों अगली अपडेट हम देखेंगे कुवैत से लेटेस्ट कोरोना वायरस की अपडेट। तो दोस्तों यहाँ पे बता दें कि ग्यारह सौ छिहत्तर नया केस आया है, उनके साथ ही दोस्तों यहाँ पे पाँच लोगों की कोविड नाइन्टीन से डेथ हुई है, साथ ही में नौ सौ बत्तीस रिकवरी भी हुआ है। हालांकि दोस्तों पहले से काफ़ी बेहतर है, लेकिन जो नया केस की संख्या अभी भी थोड़ा ज़्यादा है। तो दोस्तों कुवैत से सभी खबर देखने के लिए हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। मिलते हैं दोस्तों कुवैत से अगली अपडेट के साथ।